भविश्य उनका भ्यानक होता है जिनके पास चरित्र का बल नहीं होता और जो परमात्मा की दी हुई मानवी शक्तियों का सदुपियों करने में आलस्य तथा प्रमान बरतते हैं. मेडम क्यूरी पुस्तक का नाम विश्व की महानारिया भागतीन अपनी अपरमित शक्ति, संकल्प, अदम्न साहस, अथक शम्शीलता, दूरदर्शी बुद्धी मत्ता, स्नेह, करुणा, मम्ता, वात्सल या आदि नैसर्गिक गुड़ों से संपन नारियों ने जीवन के प्र पुरिशों के वच्चस्व को अस्विकार कर नारी उतकर्ष के अभिनोग प्रतिमान गड़े। गुरुदेव ने 21 सदी को नारी सदी उतगोशित किया है। अब नारी को घर की चार दिवारी में सेमित नहीं किया जा सकता। उसे खुले आकाश के तले एक सत्तंकल्प लेक कर विचरना ही होगा। राष्ट निर्मान कर अपनी अंतर नहीं शक्तियों एवं चमताओं का परिचे देना ही होगा। तो आईए एक छोटी सी पुस्तक के माध्यम से हम विश्व की ऐसी महान नारियों के व्यक्तित्व एवं कृतित्व को हिर्द्रेंगम करें। जिन से प्रेणा लेकर हम भी अपने जीवन को माहान बना सकते हैं। पुस्तक के कुछ सदवाक्या। राष्टों का इतिहास बलिदानियों के बलिदान से लिखा जाता है। एक श्रेष्ट विभूती अगरित आसूरी शक्तियों को जीच सकती है। एक सच्चा मानव वही है जो स् वहाँ अतीत जो वेदनापूर्ण आसूओं के सिवा कुछ न दे सकता अगटित घटना के समान भूल जाना चाहिए। फुस्तक के मुख्य बिंदू। अपराजिता लाइना, इजरायल की कर्णधा श्रीमती गोल्डा मेर, अमेरिका की महान निग्रो महिला फिलिस विटले, सहस्त किशोरों की जीवन दातरी मिस एटीली, त्यागम जन सेवी का मेडम क्यूडी। जन सेवी कि प candा चाहिए, ब नाथ जज समान की जातरी मिस एफोड़ झाला सेवी देरा मेर, याजरा सेवी को जे ऐसा जनी दिटिए। झाला सेवी की जीवन दीवन मेर, ये तो झाला सेवी कसा भीज, ये बनी कि चूला, ये एर ये बीद्न adaptी मेरे ला-जेता अ circuits एत